अक्सर लोग ये कहते हैं कि क्यामरा कोई माणी नहीं रखता जब तक आपके पास दुरुष्टी और कौशल है एक हट तक ये सही है लेकिन जब बात आती है अपने कलपना को बहतरी तरीके से सामने लाने की तो एक उपकरन या एक अच्छी क्यामरा और लेंस की आवशकता होती है किसी भी अन्य शेत्र की तरह फोटोग्राफी शेत्र में भी ये माना जाता है कि आप जितने अधिक कुशल बनते हैं उतनी ही विशिश्ट उपकरनों की आपको आवशकता होती है तो आज इस वीडियो में हम एक वन्य जीव यानि की वाइलेफ फोटोग्राफर होने के लिए आवशक बुनियादी उपकरनों के बारे में जानते हैं क्रियेटी हर्ट चैनल में आपका फिरसे स्वागत है एक ऐसा विशिश्मन जहां आप पा सकते हैं फोटोग्राफी के बारे में अधिक जानकारी अपना करियर वाइलाइफ फोटोग्राफी में बनाने से पहले पहला सवाल जो दिमाग में आता है वो है कहां से शुरू करे और कौनसा गियर या एक्यूप्मेंट अपनाए गियर्स वाइलाइफ फोटोग्राफी में एक महत्वपोर्न भूमे का निभाता है बहतर परिणाम प्राप्त करने में बहतर उपकरन या एक्यूप्मेंस मदद करता है आम तोर पर वाइलाइफ फोटोग्राफरों को गियर्स के लिए अधिक से अधिक खर्च करने की आवशक्ता होती है हाला कि खर्च अधिक है लेकिन वन्य जीवों की तस्वीरों के परिणाम उससे भी अधिक मोले प्राप्त कराता है तो चलिए देखते हैं कि वाइलाइफ फोटोग्राफी के लिए उप्यूप्गीर्स के बारे में पहला एक उचित क्यामरा चाहे वो फूल फ्रेम हो या हाँ फ्रेम दूसरा टेली फोटो लेंस जानवरों और पक्षियों की फोटोग्राफी करने के लिए सबसे उचित होता है टेली फोटो लेंस फिक्स्ट लेंस जैसे 300 mm, 600 mm आदी या फिर जूम लेंस जैसे की कैनों 100-400 mm, निकॉन 200-500 mm और सोनी 200-600 mm तीसरा मैक्रो लेंस ज्यादा तर मैक्रो फोटोग्राफी जैसे की छोटे कीडों की तस्विरे लेनी के लिए मैक्रो लेंस का उप्योग किया जाता है सबसे अधिक सिपारिश की जाने वाली मैक्रो लेंस है सोनी 90 mm, क्यानॉन 100 mm और निकॉन 105 mm जव था वाइड अंगल लेंस पश्यो पक्षियों को उनके प्राक्रोतिक रहन सहन में एक विस्तरुत या वाइड दुरुष्य में सरवोतन चुत्र लेनी के लिए वाइड अंगल लेंस की आवशक्ता होती है जैसे की 10-20 mm, 14 mm, 14-24 mm आधी पांचवा टेली कनवर्टर या एक्स्टेंडर जो लेंस की सपर्ष्ट फोकल लंबाई को बढ़ाने के लिए क्यामरा बॉडी और लेंस के बीच में रखा जाता है 1.4x और 2x की तरह और इसके साथ ही साथ जरूरी होता है कुछ और भी उपकरन जैसे ट्राइपोट, दुर्बिन, बीन बैग, स्थिर्टा के लिए अपने आप के लिए और अपने गियर के लिए सुरक्षा सामगरी मेमरी कार्ड और बैटरी ग्रिट, साधारन कपड़े जो प्रक्रूती के रंग से मेल रखें, जल रोदक जूते और आपकी गियर्स की सुरक्षा के लिए सभी जलवायू परिस्तितियों में उचित एक बैग तो चाहे आप एक professional वन्य जीवी photographer हो या इस शेत्र में नए हो, हमें ये जान लेना चाहिए कि wildlife photography सबसे कटिन, रशनात्मक, जिम्मेदार, चुनौती पूर्ण और संगर से भरा शेत्रों में से एक है तो हमें पूरी समर्पन और उत्साह के साथ अन्य जीव जातियों को नुकसान पहुचाए बिना इस फोटोग्राफी शेत्र में काम करना है हम सभी को अपने अस्तित्व के लिए इसी प्रकृती पर निर्भर करना है तो क्यों न हम उन्हें अपनी लेंज से देखी और फोकस करें क्यामरा से उन्हें फ्रेम करें और अपने दिल और हाथ से उन्हें पोशन दें वाईले फोटोग्राफी के शूट करते वक्त आपको किस तरह की कठिनाईयों का सामना करना पड़ा बताए हमें नीचे दिए कमेंट सेक्षन में तब तक हमारे साथ बने रही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हमारे नए वीडियो की सुचनाई पहले पहुचे फोटोग्राफी कोर्स और विबिन स्पेशलाइजेशन के बारे में आप अधिक जानना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट www.creativeherds.org पर देखे अधिक फोटोग्राफी आर्टिकल्स, टिप्स, ट्रिक्स, पोटफोलियो और भी बहुत को जान सकते हैं आप हमारे ब्लॉग www.creativeherds.com पर दोस्तों लाइक और शायर करना ना भूले हम फिर मिलेंगी एक नए वीडियो के साथ अगली बार फिर मिलने तक खुश रहे और स्वस्त रहे अलविदा